अबे जिस बीजेपी के राष्टिय अध्यक्ष बंगारू लक्षमन खुद कैमेरे के उपर पैसे लेते पकड़े गए हूँ जिस बीजेपी ने भष्टाचार के दरजनो आरोपियों को पार्टी में शामिल करके बड़े बड़े पद दिये हूँ जिस बीजेपी ने पीम के रफट का हिसाब देने से इनकार कर दिया हो जिस पार्टी ने इलेक्टोरल बोंड के चंदे का हिसाब देने से मना कर दिया हो अबे जो बीजेपी नरेंदर तोमर के बेटे पर वीडियो के जरीए लगाये गए सैकडो करोड रूपे के आरोप की जाच तक न करवाती हूँ जो बीजेपी आडानी पर लगे हजारो करोड के गोटाले के आरोपे की जाच तक न करवाती हूँ तुझे क्या लगता है वो बीजेपी भर्ष्टाचार की तुश्मन है उस बीजेपी को चलाने वाले मोदी इमानदारी के मसीहा हैं अरे भाई साब कॉंग्रेस सांसद धीरत साहू के ठीकानों पर आये कर भाग की छापे मारी हुई है उसके पास से साड़े तीन सो क्रोण रुपे प्रामद हुए है कॉंग्रेस में ऐसे भरष्टाचाई लोग भरे पड़े हैं इसलिए तो हम लोग कॉंग्रेस का विरोध करते हैं ओ बाई ज्यादा विरोध भी मत करना कल को यही धीरत साहू तुम लोगों का डिप्टी सीम बना मिलेगा फिर तुम्हें इसी के नाम के जैकारे लगाने पड़ेंगे क्या मतलब कहना क्या चाहते हो तुम मतलब यह कि जिस दिन इस आदमी ने बीजेपी ज्वाइन कर ली उसी दिन ये सारा धन चंदे की राशी साबित हो जाएगी धीरज साहू सबसे बड़ा सनात्नी देशभक्त साबित हो जाएगा सारा मामला ऐसे रफू चक्कर हो जाएगा जैसे नरेंदर तुमर के बेटे और अडानी वाला हो गया कुछ भी ये बीजेपी है मोदी जी की बीजेपी यहां भरस्ताचार और भरस्ताचारियों की कोई जगह नहीं है जगह तो ये लोग मांगते भी नहीं ये तो बड़े बड़े पद मांगते हैं अब याद है थोड़े दिन पहले जिस आजीत पवार और छगन भुजबल जैसे नेताओं को तुम लोग भरस्ताचारी बताते थे उन्हें जेल में चक्की पिजवाने की बात करते थे उन्हीं लोगों को मोदी ने मंत्री बनाकर तुम लोगों को आका बना दिया अब उन्हीं लोगों के सुआगत में तुम लोगों को दरी बिचानी पड़ती है अरे हो जाता है कभी कभी राजनीतिक मजबूरियों के चलते एक दो लोगों को जिस्ट करना पड़ता है एक दो अबे अजीत पवार छगन भुजबन हसन मुश्रीफ ये तो नए नए ताजा उधारन है भूल गए हेमंत विश्वा शर्मा जब असम की कॉंग्रेस सरकार में मंत्री रहते हुए उनको शार्दा चितफंड घोटाले में CBI ने आउपी बनाया था फिर उन्होंने अगस्त 2015 में बीजेपी जोईन कर ली और उन पर कड़ी कारवाई करते हुए मोधी ने उनको असम का मुख्य मंत्री बना दिया शुबहिंदू अधिकारी पश्चिम बंगाल मंता सरकार में मंत्री थे CBI ने शार्दा घोटाले में पुछताच शुरू की शुबहिंदू पर नार्दा स्टिंग ऑपरेशन में भी पैसे लेने का आरोप लगा उसकी जाच एडी ने शुरू की थी लेकिन जैसे ही वो बी बीजेपी का दामन थाम लिया अरे ठीक है ठीक है रने लो बस क्यों रहने दो अभी दोर सुनो नारायन राणे महराष्टर बीजेपी ने ता किरिट सोमया ने उन पर आदर्श सोसाइटी मामले में हेर फेर का आरोप लगाया था सोमया ने CBI को 1300 पन्नों का दस्तावेज सो पा था राणे पर मनी लॉंडरिंग कर अपना पैसा सफेद करने का आरोप लगाया यह देकर मोदी जी को इतना गुसा आया कि 2019 में राणे को बीजेपी जोईन करवा कर केंदर में मंत्री बना दिया करनाटक यह दियूरपा पर 2011 में 40 करोड पे लेकर अवैद खनन को शैद देने का आरोप लगा था और लोकाय उतने उनके खिलाफ अर्ष्ट वरेंट जारी किया था उन्हें अपना CM पद छोड़ना पड़ा 2013 में चुनाव में उन्होंने अलत पार्टी बना ली उसके बाद मोदी जी ने यह दियूरपा की घर वापसी करवाई 2016 में CBI कोटनी यह दियूरपा को की जिट दे दी प्रवीन डारेकर, हार्दिक पटेल, कुल्दी बिश्नोई, मुकुल राय, बुककल नवाब, सुखराम समेट अंगिनत ऐसे उधारन हैं जिनके उपर आरोप लगे, शामिल होकर कटर, इमानदार, देशभक्त और धर्म के रक्षक हो गए हैं